संभल में पत्थर नहीं चल रहे, लेकिन झूठ की पत्थरबाजी अब संभल के नाम पर तेज हो चुकी है। इसीलिए आज एक एक करके सच झूठ के बीच झुलसते संभल की एक एक खबर दिखाएंगे। पहला सच यही देखना है कि क्या चार लोगों की मौत पुलिस की गोली से हुई।
सतयुग में जिसका नाम सत्यव्रत कहा गया, त्रेता में महदगिरी, द्वापर में पिंगल, कलयुग में उसी का नाम कहा जाता है संभल हुआ। भारत में सबसे कम साक्षरता दर वाले शहर के नाम पर भी नाम संभल का ही दर्ज है। धार्मिक महत्व से देखें तो कहा जाता है देश की राजधानी से डेढ़ सौ किलोमीटर दूर संभल में अड़सठ तीर्थ और धार्मिक मान्यताओं को समेटे उन्नीस कूप हैं। लेकिन कलयुग के इस दौर में संभल सुर्खियों में आया इस जामा मस्जिद के पहले हरिहर मंदिर होने के दावे को लेकर किए जाते कोर्ट के आदेश के बाद होते सर्वे को लेकर, जहां चौबीस नवंबर रविवार की सुबह ऐसी पत्थरबाजी होती। माहौल को और ज्यादा बिगड़ने से रोकने के लिए पुलिस को कड़ा एक्शन लेना पड़ता है। चार मौत हुई, सात एफ I R दर्ज हुई, आठ सौ लोगों की तलाश हो रही है। सबसे बड़ा सवाल, संभल को किसने सुलगाया? अखिलेश यादव कहते हैं दंगा सरकार ने कराया।
पूरा का पूरा कराया गया ये दंगा है। और किसने कराया? सरकार ने कराया, क्योंकि सरकार जो बेईमानी कर रही थी, सरकार जिसने वोट लूटा, सरकार ने जिसने मशीन पर ई वी एम की बटन बार बार पुलिस से दबवाई, प्राइवेट ड्रेस में पुलिस लगाई, उस चुनाव में इनकी धांधली, इनकी चोरी न पकड़ी है, इसलिए जानबूझ करके संभल में घटना कराई है।
कमिश्नर मुरादाबाद कहते हैं नए लड़कों को उकसाकर हिंसा कराई गई।
नए लड़कों को उकसा के ये काम करवाया गया है।
संभल के सांसद कहते हैं सर्वे के दौरान नारेबाजी से माहौल बिगड़ा है।
जब सर्वे के लिए ये लोग अंदर पहुंचे तो मॉब के साथ में जय श्री राम और उसके नारे लगाते हुए गए।
और एस एस पी संभल के कहते हैं जियाउर रहमान बर्क ने ही भीड़ को भड़काया है।
भीड़ को उकसाने के लिए और जामा मस्जिद की हिफाजत कोट एंड अनकोट इस स्टेटमेंट के साथ में लोगों को मोबिलाइज करने का प्रयास किया। उसी मोबिलाइजेशन का कारण था कि जो आ, कल जो आपने भीड़ देखी, एकाएक आठ बज के पैंतालीस मिनट पे लोग इकट्ठे हुए और उन लोगों ने इस तरीके की घटना को अंजाम दिया।
हिंसा क्यों हुई? जामा मस्जिद के कोर्ट के आदेश पर होते सर्वे के खिलाफ या सर्वे के नाम पर लोगों को बहकाकर? चार लोगों की मौत कैसे हुई? पुलिस की गोली से या फिर भीड़ के बीच से ही आपसी विवाद के देसी कट्टे से? नेता सच बोल रहे हैं या फिर झूठ? चुनावी धांधली छिपाने के लिए सर्वे दोबारा हुआ या कोर्ट के आदेश पर नियम मुताबिक? हिंसा ना होती अगर भड़काने वाली साजिश ना रची जाती या फिर प्रशासन के एक कदम से गलतफहमी ना फैलती। संभल में अभी तो सब कुछ शांत दिखता है, लेकिन शांति बनी रहे इसलिए जरूरी है झूठ की गोलियां फिर से कोई ना चला सके। ये वीडियो सबसे ज्यादा चर्चा में है, जिसमें संभल में रविवार को बेकाबू होती हिंसक भीड़ को काबू करने के लिए बल प्रयोग करती हुई पुलिस दिखती है।
सिपाही से लेकर अधिकारी तक ने अपने सरकारी और प्राइवेट हथियारों से गोलियां चलाई, जिसकी वीडियो रिकॉर्डिंग है। संभल का माहौल बिगाड़ने में याचिका दायर करने वाले लोगों के साथ पुलिस और प्रशासन के लोग जिम्मेदार हैं। इनको निलंबित किया जाना चाहिए और हत्या का मुकदमा चलाना जाना चलाया जाना चाहिए।
हम ये मांग करते हैं कि जिन लोगों ने गोली चलाई है, जिनके लिए जिम्मेदार वहां के डी एम एस पी हैं, इन पर हत्या का मुकदमा कायम होना चाहिए।
ये जो फायरिंग हुई है, ये फायरिंग नहीं है, मर्डर है और जो भी ऑफिसर्स इन्वॉल्व है उनको सस्पेंड करना चाहिए और एक सिटिंग हाई कोर्ट जज से इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। ये सरासर गलत है, जुल्म हो रहा है वहां पर तो संभल में।
लेकिन अब पोस्टमार्टम रिपोर्ट के आधार पर दावा किया जाता है कि बिलाल, नईम, अयान और कैफ की हिंसा के दौरान मौत पुलिस की गोली से नहीं बल्कि तीन सौ पंद्रह बोर की गोली से हुई, यानी देसी कट्टे से चली गोली से चार लोगों की जान प्रशासन के मुताबिक गई, न कि पुलिस की गोली से।
अभी तक चार डेथ कंफर्म हुई हैं, चारों का पोस्टमार्टम भी हो चुका है और पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में प्रथम दृष्टया देशी बंदूक से जो के में जो कारतूस इस्तेमाल होते हैं उससे लगने की बात है। तो <clears throat> इसमें हम इसकी पड़ताल भी आगे होगी, इसमें पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी। मजिस्ट्रियल जांच के भी आदेश दिए जा चुके हैं, तो मजिस्ट्रियल जांच भी इसमें होगी और उसमें हर एक की भूमिका उसमें आएगी।
हाथ में देसी कट्टे भी थे, ये कहना गलत है। वो एक दूसरे को क्यों मारेंगे? अगर उन्हें फायरिंग करनी थी तो पुलिस की तरफ करते, वो पब्लिक में क्यों करेंगे?
चीज के बारे में कोई पता नहीं था। आप सोच के देखिए, यदि आप रात भर जगे रहे, तो जगे रहे तो
जफर अली के दावे से अलग संभल के एस पी और डी एम ये अलग तरह का चाकू प्रेस कॉन्फ्रेंस में सोमवार को दिखाते हैं।
दादा ट्रेन को मैंने कहा कि आप जब ग्यारह बजे आप नीचे आए, वो अकेले आए थे, पब्लिक कोई नहीं था।
ऐसा चाकू भीड़ में मौजूद लोगों के पास से बरामद हुआ, जिससे दो तरफा वार किया जा सकता है। एस एस पी के मुताबिक ऐसे चाकू ही नहीं बल्कि और अवैध हथियार भी भीड़ में खड़े लोगों के पास थे और जिन्होंने गोली चलाई, प्रशासन के मुताबिक उन्हीं अवैध हथियारों से गोली चली। तो फिर जफर अली के दावे का सच क्या है?
उनके द्वारा ये कहना है कि पुलिस के हाथ में देसी कट्टे थे। <laughs> जबकि ये भ्रामक ही नहीं है, हम लोगों के पास अपनी T S M, tear smoke munition बिल्कुल थे, पंप एक्शन गन थी हमारे पास। हमारे पास जो एस आर पी के जो आर आर एफ है उनके जो असले हैं, उनके जो असले होते हैं वो थे। क्योंकि जब ये पता चल गया, ये प्रूफ हो गया ऑलमोस्ट कि जो लोग जिनकी डेथ हुई है वो तीन सौ पंद्रह बोर या इस अन्य प्रकार के एम एम के बोर के या बुलेट से हुई है, तब ये बता रहे हैं कि पुलिस वालों के पास कट्टे आ गए हैं। मतलब किसी भी तरीके से कि पुलिस को आ, उसका पार्ट बनाया जाए।
संभल की पुलिस कहती है कि एक गोली उसने नहीं चलाई, जो चलाई वो रबर बुलेट है। अब आगे की मैजिस्ट्रेट जांच हो रही है। वहीं इस बीच आज संभल में हिंसा फैलने को लेकर एक दावा जामा मस्जिद के सदर जफर अली की तरफ से किया गया। आरोप यह लगाया गया कि मस्जिद के सर्वे के दौरान वजू खाने की हौज का पानी जबरन खाली कराने को लेकर बाहर जुटी भीड़ में गलतफहमी फैली और हिंसा हो गई, लेकिन इसका सच प्रशासन के अनुसार कुछ और है।
संभल हिंसा के दौरान एस पी का ये वीडियो बहुत चर्चा में है, जहां पत्थर चलाते उपद्रवियों से एस पी कहते हैं। संभल के एस पी कृष्ण कुमार बिश्नोई का ये वीडियो हकीकत है, जहां धर्म और जाति के नाम पर राजनीति के चक्कर में फंसकर हाथ में पत्थर तो कुछ लोग उठा लेते हैं, फिर पुलिस पकड़ती है तो अपनी बेगुनाही के दावे करने लगते हैं। जैसे संभल को सोमवार को ये तस्वीर नजर आती।
वन बाय वन अगर आप ये देखेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह तेरह आरोपी अभी एक लाइन में बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं और पूरी वैन ये पूरी तरह से जो खचाखच अंदर इस वक्त जो है भरी हुई है।
संबलपुर की हिंसा में जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया है, आप उनकी तस्वीरें देख रहे हैं, ये वो लोग हैं। तो आप लोग कहाँ थे उस समय?
हम यहाँ तो थाने में है, थाने में है।
नहीं, अभी तो थाने में जब हुआ तो आप लोग पत्थर पत्थर चला रहे थे। आप लोग उस समय पत्थर चला रहे थे।
चलाया हमने चला घर चला हम तो घर चला हम तो
सर सब बेगुनाह है, हम अपने घर से उठाए गए, अपने घर से उठाए गए हम।
आप लोग कल कहाँ थे?
मोहम्मद का सराय से हम अपने घर थे, हमें कोई नहीं पता लड़ाई कब हुई कैसे हुई।
घर से उठाया, तो उठाया घर से नहीं
पब्लिक थी वहां पर खूब, नहीं पत्थर
मस्जिद के पास गए थे?
जी।
गोली कौन चला रहा था?
गोली हम मारेंगे यार भाई, पुलिस वाले मारेंगे जी। हम सिर्फ देखने गए थे। जी हमारा मोहल्ला ही वहीं पर ही है, हमारा घर ही मस्जिद के पास है।
पत्थरबाजी की थी तो आखिर कौन पत्थरबाजी किया था?
ना ना पता है कि हमने ये पता करने के पत्थरबाजी हम हम थे ना, हम तो हम तो हम पता नहीं।
तो आखिर गोली किसने चलाई, पत्थरबाजी किसने की?
बस ना गोली नहीं चलाई भाई साहब, पता ना हम हम थे ना यहाँ पे।
कल वो हम आ रहे थे गुरु को होटल पे सामान लेने के लिए, तो गुरु को होटल पे से ही उठाया सामने से।
तो क्या पत्थरबाजी हुई थी?
तो नहीं नहीं, पत्थरबाजी कुछ नहीं होती। गुरु के होटल पे कैमरा में चेक कर लीजिए सुबह में, सुबह के टाइम आठ बजे, साढ़े आठ नौ बजे
आपने नहीं चलाया पत्थर? कौन लोग थे जो लोग जो पत्थर आपके हाथ में क्या लगा हुआ है?
हम नहीं थे वहाँ पे।
ऐसे ही एक आरोपी फिरोज की ये मां है, जिन्हें लगता है कि इनके बेटे ने कुछ नहीं किया।
दस बजे के निकले हुए थे ये बाहर, मैं मना भी कर रही थी कि मत जाओ।
वो गए थे मस्जिद के पास?
मुझे ये नहीं मालूम, मैं तो घर पे ही थी, कुछ बता के नहीं गए।
आपकी बात हुई उनसे इसके बाद?
नहीं, दस बजे से कुछ भी नहीं कह रहे हैं।
पुलिस वाले आपसे क्या कह रहे हैं? फिरोज आपसे आप मना कर रही थी फिरोज को घर से मत
क्या क्या नाम था?
हाँ, कहने लगा मैं यही हूँ, मैं अभी आ रही हूँ, बस ये कह के चले गए।
फिरोज वहाँ पे था?
कितने लोगों के साथ गए थे?
लोग कुछ नहीं, मैं तो घर पे थी, बर्तन धो रही थी, मुझे कुछ नहीं मालूम।
क्या कह के गया था?
वो कह रहे थे कि मैं अभी आ रही हूँ।
लेकिन संभल प्रशासन की तरफ से जारी वीडियो में कहा जाता है कि करने वालों को पता था कि वो कर क्या रहे हैं। यही वजह है कि मुंह पर रुमाल बांधकर चेहरा छिपाकर भीड़ हिंसा भड़काने पहुंची। लेकिन हिंसा क्यों हुई? क्या संभल में हिंसा की वजह कोर्ट के आदेश से मस्जिद का होता सर्वे है? तो इस सवाल के जवाब में तीन तस्वीरों के साथ एक नया सवाल आता है। सर्वे तो कोर्ट के आदेश से वाराणसी में ज्ञानवापी मस्जिद का भी हुआ, लेकिन वहां कभी कोई हिंसा नहीं हुई। सर्वे sambhal ki jama masjid का ही कोर्ट के आदेश से उन्नीस नवंबर की रात भी हुआ, लेकिन हिंसा उस दिन भी नहीं हुई। फिर सर्वे जब चौबीस नवंबर रविवार की सुबह किया जाने लगा तो हिंसा भड़की, लेकिन क्यों?
उन्नीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस को सर्वे के आदेश दे दिए। ताज्जुब तो इस बात का है कि ऑर्डर मिलने के बाद ही संभल के जिलाधिकारी, संभल के पुलिस अधीक्षक आदेश को पढ़े बगैर दो घंटे बाद ही सर्वे के लिए पुलिस बल के साथ शाही मां शाही जामा मस्जिद पहुंच गए।
इस बयान से सवाल आया, क्या जल्दबाजी में संभल प्रशासन तुरंत उन्नीस नवंबर की रात ही सर्वे करने जामा मस्जिद पहुंचा था? लेकिन जवाब अब आप मस्जिद के सदर जफर अली का उन्नीस नवंबर का ही सुनिए।
जिस तरीके से आदेश जारी हुआ था, किस तरीके से मानते हैं कोर्ट ने जो आदेश दिया, आज ही दावा हुआ और आज ही सर्वे का आदेश हुआ?
नहीं, देखिए, कोर्ट ने जो सर्वे का आदेश दिया था वो विद इन सेवन डेज के लिए दिया था, लेकिन चूंकि वकील कमिश्नर जो है उन्होंने अपनी मजबूरी बताई कि उनकी बेटी की लगन आ रही है, इस वजह से वो अभी आ गए, इसके पीछे और कोई बात नहीं।
jama masjid के सदर के बयान से साफ है कि उन्नीस नवंबर का सर्वे जानबूझकर किसी ने जल्दबाजी में नहीं कराया। तो अब जानना जरूरी है कि चौबीस नवंबर के सर्वे के बाद हिंसा क्यों भड़की? क्या वजू खाने के हौज का पानी निकालने को लेकर कोई गलतफहमी फैलने से लोग हिंसक हुए?
इसके लिए पूरी तरीके से प्रशासन जिम्मेदार है। मैं बहुत खुले लफ्जों में कहना चाहता हूं, उसकी वजह यह है कि एस डी एम साहिबा वहां परिसर में मौजूद थी, मैं भी मौजूद था। उन्होंने बजिद होकर ये कहा कि इसका पानी खुलवाया जाए, हौज का इसका पानी खुलवाया जाए, जबकि वहां पर एस पी साहब और डी एम साहब ये कह रहे थे कि नहीं, डंडे से नाप लो। वो नहीं मानी और उन्होंने पानी छुड़वा दिया। पानी छोड़ने के बाद पब्लिक ये समझी कि वहां पर खुदाई हो रही है, पानी छोड़ देने से हुआ है। पानी छोड़ने से तमाम पब्लिक भ्रम में आ गई और उन्होंने ये कहा कि बगैर किसी सूचना के खुदाई कैसे हो रही है।
वजू टैंक की केवल फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी होनी थी, इसलिए वजू टैंक का पानी खाली कराया गया। नेक्स्ट और वैसे भी वजू टैंक का पानी अभी आपने बताया जफर साहब ने कि हर शुक्रवार को वो खाली होता है।
फ्राइडे को होता है।
आगे जफर साहब ने बोला कि लोगों में यह भ्रम फैला कि मस्जिद में खुदाई हो रही है, जबकि किसी प्रकार का कोई भ्रम नहीं था। आप सोच के देखिए, खुदाई में मिट्टी निकलती है, खुदाई में पानी नहीं निकलता। और जो नाली वो बता रहे थे जिसमें लोगों ने देखा, उस नाली में पानी रेगुलर बहता।
सुबह से ही ये दावे भी होते रहे कि पहला सर्वे उन्नीस नवंबर को हो चुका था, तो रविवार को दूसरे सर्वे की जरूरत क्या थी। ऐसे सवाल के साथ आरोप संभल में लगाया जाता है कि प्रशासन ने जानबूझकर मानो सर्वे फिर से कराया, जिससे धैर्य लोगों का टूटा। लेकिन संभल के अधिकारी कहते हैं सब कुछ नियम के मुताबिक हुआ।
जिलाधिकारी संभल और पुलिस अधीक्षक संभल ने ढाई घंटे सर्वे के बाद कहा अब सर्वे पूरा हो चुका है और अब रिपोर्ट कोर्ट को भेज दी जाएगी। दिनांक बाईस ग्यारह दो हज़ार चौबीस फ्राइडे को जुमे की नमाज के लिए लोग नमाज अदा करने के लिए जामा मस्जिद पहुंचे, लेकिन पुलिस प्रशासन ने बैरिकेडिंग लगा दी ताकि लोग नमाज न पढ़ सकें। उसके बाद भी लोगों ने संयम बरतने बरता बर, संयम बरता, नमाज अदा की और किसी प्रकार का विरोध प्रदर्शन नहीं हुआ, किसी तरह की विरोध नहीं हुआ। उनतीस तारीख को कोर्ट की अगली तारीख तय थी। शाही जामा मस्जिद की कमेटी और मुस्लिम समाज के सभी लोग कोर्ट के केस की पैरवी के लिए तैयारी कर रहे थे, परंतु दिनांक तेईस तारीख को रात पुलिस प्रशासन द्वारा कहा गया कि चौबीस तारीख को यानी अगले दिन सुबह को दोबारा सर्वे किया जाएगा। आखिरकार पहले एक बार सर्वे हो गया। ये आदेश पुलिस प्रशासन को किसने दिया कि दोबारा सर्वे आपका होगा?
सर्वे की कार्रवाई है उसे फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी कराकर उनतीस नवंबर दो हज़ार चौबीस तक प्रस्तुत करने के लिए नियुक्त करता हूं। और अंत में उन्होंने लिखा कि मैं सभी पक्षकारों को सूचित करता हूं कि सर्वे की शेष कार्रवाई करने हेतु चौबीस नवंबर दो हज़ार चौबीस को प्रातःकाल सात बजे से ग्यारह बजे तक का समय निर्धारित किया जाता है। ये इसलिए उन्होंने बोला क्योंकि उन्नीस तारीख को उन्होंने हमें रात्रि में एक पत्र दिया। वो पत्र ये है जिसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि वहाँ एक साथ दो सौ लोग मस्जिद के भीतर उपस्थित हो गए, सायंकाल का समय था एवं इतने ही व्यक्ति की उपस्थिति में सर्वे का कार्य सुचारू रूप से संपन्न नहीं हो सका। वहां उपस्थित जनप्रतिनिधि एवं अन्य व्यक्तियों द्वारा बार बार सर्वे की प्रक्रिया में अवरोध उत्पन्न किया जा रहा था एवं धमकी दी जा रही थी। अतः भविष्य में पुनः सर्वे की कार्रवाई संपन्न की जाएगी। जिस तेईस तारीख को छह बज के पंद्रह मिनट पे मेरे द्वारा फोन किया गया, लेकिन उन्होंने कहा मेरा स्वास्थ्य सही नहीं है, इसलिए हमने एस डी एम और सी ओ को भेजा कि आप एक कॉपी उनको रिसीव कराइए। इससे पहले एडवोकेट कमिश्नर हमारे पास आए और उन्होंने हमें कहा कि मैं जाना चाहता हूं, तो हमने कहा पहले आप कॉपी रिसीव कराइए। तो उन्होंने कहा कि जो कॉपी है वो आप अपने माध्यम से रिसीव करा दीजिए, तो हमने अपने माध्यम से रिसीव करा करके सूचना दी। तो
सर्वे के लिए जब रविवार को टीम जा रही थी तो क्या धार्मिक नारे लगाए गए थे और क्या उन्हीं नारों की वजह से तनाव फैला, हिंसा हुई? आरोप समाजवादी पार्टी लगाती है, लेकिन प्रशासन कहता है आरोप झूठे हैं। नारे वाला वीडियो हिंसा शुरू हो जाने के बाद का है।
अखिलेश यादव ने एक पोस्ट किया है जिसमें उन्होंने लिखा है कि सर्वे के नाम पर तनाव फैलाने की साजिश हुई। अखिलेश ने अपनी पोस्ट में लिखा कि जो अपने साथ सामाजिक सद्भाव बिगाड़ने के मकसद से नारेबाजों को ले गए, उनके खिलाफ शांति सौहार्द बिगाड़ने का मुकदमा दर्ज हो। दरअसल अखिलेश यादव की तरफ से ये पोस्ट इसलिए की गई क्योंकि आरोप ये लगाया गया कि sambhal की jama masjid का सर्वे करने गए लोगों के साथ जय श्री राम का नारा लगाया गया। इस आरोप के साथ ये वीडियो सोशल मीडिया पर अखिलेश यादव के हैंडल से पोस्ट किया गया। यही आरोप संभल के सांसद जियाउर रहमान बर्क भी लगाते हैं।
जो लोग वहां पर थे, जब सर्वे के लिए ये लोग अंदर पहुंचे तो मॉब के साथ में जय श्री राम और उसके नारे लगाते हुए गए।
लेकिन संभल प्रशासन का दावा है कि जिस नारेबाजी के नाम पर आरोप माहौल बिगाड़ने का लगाया जा रहा है वो सच नहीं। प्रशासन के मुताबिक जब हिंसा भड़क चुकी थी उसके बाद के वीडियो को गलत मंशा से फैलाया जा रहा है।
वो जो नारेबाजी हुई थी, जब लगभग सवा दस के बाद पत्थरबाजी चारों ओर से जो जो दंगाई पत्थर फेंक रहे थे, वहाँ जब चारों ओर से भीड़ हो गई थी तो जो अन्य समुदाय था उनकी गली जो जामा मस्जिद के बिल्कुल सामने पड़ती है उससे निकाला गया।
क्या थे? हाँ, बढ़ाना है, बढ़ाना है, बढ़ाना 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 बढ़ाना।
वो जो फुटेज हैं वो आते समय के नहीं हैं। अगेन I will repeat, वो जो फुटेज हैं वो आते समय के नहीं हैं। वो जब जा रहे थे सवा दस साढ़े दस बजे के आसपास तो उस समय के हैं और उनको और चौकी से आगे के हैं, जो सरथल चौकी से आगे के।
वो भी चौकी से आगे के हैं।
हो सकता है उस समय इन लोगों को आ, कुछ लोगों ने देखा हो और उनके साथ वो नारेबाजी करते हुए फिर कोतवाली की ओर उन्होंने प्रस्थान किया हो। जबकि फिर मैं आपको कहूँगा वो साढ़े दस बजे के बाद के हैं, उससे पहले का कुछ भी नहीं है।
संभल की पुलिस अब ड्रोन कैमरे के अलावा इलाके के दूसरे कैमरे में कैद वीडियो खंगाल रही है। पहचान हो रही है रुमाल बांधकर कौन आया, चाकू लेकर कौन आया और कैसे रातों रात हिंसा फैलाने की साजिश हुई।
कुछ फुटेज भी जारी किए गए जो यहाँ के जो मानिंद लोग थे उनके माध्यम से दिए गए। कुछ ड्रोन की फोटोग्राफी है और कुछ कैमरा की फोटोग्राफी जो हमारे द्वारा ली गई थी वो भी जारी किए गए थे। उसमें आप स्पष्ट देख सकते हैं कि सैकड़ों की संख्या में है जो बलवाई हैं, दंगाई हैं, आ, उन सभी को आइडेंटिफाई किया जा रहा है और हंड्रेड परसेंट लोगों को आ, जेल भेजा जाएगा, उन पर कार्रवाई की जाएगी क्योंकि उन्होंने बलवा कराने का प्रयास किया था।
लार्जर कॉन्स्पिरेसी सामने आई है, क्योंकि जिस तरीके से सुनियोजित तरीके से तीन रास्तों से लोग निकल कर आए थे, क्या उनका मकसद था कि सिर्फ मस्जिद के इलाके में नहीं बल्कि शहर के अन्य हिस्सों में भी हिंसा की आग को पहुंचाना उनका मकसद था?
और ये हैंडमेड हथियार जिस तरीके से थे, तो क्या पहले से तैयारी करके उनको बनाया गया था कहीं एक जगह, ऐसी कोई जगह आइडेंटिफाई हुई है?
हमारी हमें जो अभी प्रतीति हुई है प्राइमा फेसी, वो ये लग रहा है कि रातों रात इसका आ, आ, हो सकता है प्लानिंग किया गया हो और बाकी डिटेल जब इन्वेस्टिगेशन होगा उसके बाद पता चलेगा।
सर कुछ
क्योंकि जब आपस में आ, इतनी पत्थरबाजी की इन्होंने, अपने ही लोगों के ऊपर पत्थरबाजी की, गोली चलाई और हथियार का जो प्रयोग कर रहे थे, इस बात का प्रतीक था कि मैं भी आपस में भी इनके अंदर कुछ ना कुछ रहा हो।
अरे क्या है भाई?
बहुत बाहर से तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन दस पंद्रह किलोमीटर के एरिया से लोगों को बुलाया गया
सर किस तरीके के वेपन रिकवर हुए हैं? क्या देसी तमंचे?
था। एक तो आपको दिखाया था ये चाकू, तो मैंने भी पहली बार देखा जो दोनों तरफ से चलता है, जो भीड़ में चलाने के लिए ही होता है, और उसके अतिरिक्त कुछ तमंचे भी बरामद हुए हैं और बाकी जो भी चीज़ होगी इन्वेस्टिगेशन के बाद आपको डिटेल से सूचना दी जाएगी।
सर सर एक सवाल।